हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कक्षा 10 हिंदी विषय के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर की सीरीज में आज हम आपके हिंदी विषय के अध्याय 13 लखनवी अंदाज, जिसके लेखक है यशपाल, के महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं आपके महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यानी कि जो एमसीक्यू आएंगे अबशब्द वाले प्रश्न, उनको डिस्कस करेंगे। पहला प्रश्न है कि जो लेखक यशपाल है वो मुख्य रूप से हैं। लेखक जो यशपाल है वो मुख्य रूप से क्या है? तो वो मुख्य रूप से एक उपन्यासकार हैं। किसकी रचना करते हैं वो? उपन्यास यानी नोवेल की रचना करते हैं। दूसरा प्रश्न है, यशपाल का जन्म कब हुआ था? यशपाल का जन्म कब हुआ था? तो सन 1903 में। कब हुआ था? सन 1903 में। तीसरा प्रश्न है, लेखक ने किस क्लास के डिब्बे का टिकट लिया? लेखक ने किस क्लास के डिब्बे का टिकट लिया था? तो सेकंड क्लास डिब्बे का टिकट लिया था। चौथा, लखनवी अंदाज पाठ कौन सी विधा है? तो जो लखनवी अंदाज पाठ है वो आपका एक निबंध के तौर पर लिखा हुआ है। किस रूप में लिखा हुआ है? निबंध के रूप में लिखा हुआ है। आगे बात करते हैं महत्वपूर्ण लघु उत्तरात्मक प्रश्न। कौन से प्रश्न? लघु उत्तरात्मक प्रश्न। देखें, पहला प्रश्न है, लखनवी अंदाज निबंध के और क्या-क्या शीर्षक हो सकते हैं? लखनवी अंदाज जो निबंध है इसके और कौन-कौन से टाइटल यानी शीर्षक हो सकते हैं? तो इसके हम और ज्यादा शीर्षक दे सकते हैं, जैसे नवाबी शान, खानदानी रईस, दिखावटी जिंदगी, नवाबी सनक। ये कुछ और शीर्षक इसके हम संभावित दे सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, क्या सोचकर लेखक ने सेकंड क्लास डिब्बे का टिकट लिया था? यानी लेखक ने किस बात को सोचकर सेकंड क्लास डिब्बे का टिकट लिया था? तो एकांत में बैठकर किसी नई कहानी के बारे में चिंतन किया जा सके, यह सोचकर सेकंड क्लास का टिकट लिया था। यानी लेखक ने क्या सोचा था कि सेकंड क्लास डिब्बे के अंदर और कोई पैसेंजर नहीं होगा और एकांत में बैठकर वो किसी और नई कहानी के बारे में चिंतन या मनन कर सकेंगे, यही सोचकर लेखक ने सेकंड क्लास डिब्बे का टिकट लिया था। तीसरा प्रश्न है, नवाब साहब ने बड़े यंत्र से काटे गए खीरे की फांकों को सूंघ कर क्यों फेंक दिया? नवाब साहब ने बड़े यंत्र की मदद से जो खीरे की फांकें काटी गई थी उनको सूंघ कर वापिस क्यों फेंक दिया? तो अपनी नवाबी शान दिखाने के लिए सूंघ कर ही खीरे की फांकों को फेंक दिया। जो नवाब साहब थे वो अपनी नवाबी दिखाना चाहते थे और उस नवाबी शान को दिखाने के चक्कर में उन्होंने जो खीरे की फांकें थी उनको केवल सूंघ कर बाहर की तरफ फेंक दिया।
चौथा प्रश्न था, क्या खीरे की फांक को सूंघने मात्र से पेट भर सकता है? क्या खीरे की जो फांके हैं, क्या उनको केवल सूंघने भर से पेट भर सकता है? तो हम कहेंगे नहीं, किसी भी खाने की वस्तु को केवल सूंघने मात्र से पेट नहीं भर सकता, क्योंकि उदर वृष्टि तो खाना पेट में जाने से ही हो सकती है। यानी हमारे पेट की जो शांति है, जो भूख की शांति है, वो तभी हो सकती है शांत जब हमारे पेट में खाना जाएगा। अगर किसी भी खाने की चीज को अगर हम केवल सूंघ ले तो सूंघने मात्र से हमारे पेट की भूख शांत होने वाली नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे बात कर रहे हैं आपके दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न की। पहला प्रश्न है प्रश्न संख्या पांच, यशपाल ने स्वाभिमानी होने का परिचय कैसे दिया? लेखक यशपाल ने स्वाभिमानी होने का परिचय कैसे दिया? जब डिब्बे में अपनी सीट पर बैठने लगे तो पहले से सामने की सीट पर बैठे सज्जन ने बात न करने का भाव दिखाया तो लेखक ने भी उनसे बातचीत करना उचित नहीं समझा। यानी जब लेखक अपनी सीट पर बैठने के लिए जा रहे थे तो पहले से ही लेखक की सामने वाली जो सीट थी उस पर कोई व्यक्ति बैठा हुआ था और उसने, उस सज्जन ने लेखक से बात न करने का क्या किया, भाव दिखाया। तो लेखक ने भी इनसे बातचीत नहीं करने का ही उचित समझा और वो भी अपने कार्यों में ही व्यस्त रहे। उसने, लेखक ने सामने वाले व्यक्ति से कोई बातचीत नहीं की। आगे बढ़े, निम्नलिखित पठित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। आपके सामने एक पठित क्या दिया हुआ है, गद्यांश दिया हुआ है, इसको पढ़कर आपको इस पर आधारित प्रश्नों के जवाब देने हैं। तो देखें, नवाब साहब ने बहुत करीने से खीरे की फांकों पर जीरा मिला नमक और लाल मिर्च की सूखी बुरक दी। उनकी प्रत्येक भाव भंगिमा और जबड़ों के स्फुरण से स्पष्ट था। उस प्रक्रिया में उनका मुख खीरे के रसास्वादन की कल्पना से फलप्लावित हो रहा था। हम कनखियों से देखकर सोच रहे थे मियाँ रईस बनते हैं, लेकिन असलियत पर उतर आए हैं। नवाब साहब ने फिर एक बार हमारी ओर देख लिया, वल्लाह शौक कीजिए, लखनऊ का बालम खीरा है। तो ये आपके सामने एक गद्यांश दिया हुआ है। अब देखो इस पर प्रश्न क्या दिए हुए हैं, उन प्रश्नों के हमें जवाब देने हैं। तो पहला प्रश्न है कि लेखक ने गद्यांश में किस पर प्रकाश डाला है? तो इस लेखक ने इस गद्यांश के अंदर नवाबों की असलियत एवं उनके दिखावेपन पर क्या किया है, प्रकाश डाला है। दूसरा प्रश्न, नवाब साहब ने खीरे की फाकों पर क्या बुरकाया? तो नवाब साहब ने खीरे की फाकों पर जीरा मिला हुआ नमक और लाल मिर्च का पाउडर क्या किया, बुरकाया। तीसरा प्रश्न, नवाब साहब की भाव भंगिमा और जबड़ों के स्फुरण से क्या स्पष्ट हो रहा है? तो नवाब साहब की भाव भंगिमा और जबड़ों के स्फुरण से स्पष्ट हो रहा है कि नवाब साहब के मुंह में खीरे के रस के स्वाद से क्या आ रहा है, पानी आ रहा था।
चौथा प्रश्न, लेखक कनखियों से देखकर क्या सोच रहे थे? तो लेखक जो नवाब साहब हैं उनकी भाव भंगिमाएं देखते हुए सोच रहे हैं कि ये लोग दिखावे के लिए क्या कर रहे हैं, अमीर बन रहे हैं और दिखावे के चक्कर में वो खीरे की फांकों को केवल सूंघ कर ही क्या कर रहे हैं, फेंक रहे हैं। आगे बढ़ें, प्रश्न संख्या ग्यारह, निम्न गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। गद्यांश दिया हुआ है, ओ नवाब साहब ने सहसा हमें संबोधन किया, आदाब, अर्ज जनाब, खीरे का शौक फरमाएंगे। नवाब साहब का सहसा भाव परिवर्तन अच्छा नहीं लगा। भाप लिया, आप शराफत का गुमान बनाए रखने के लिए हमें भी मामूली लोगों की हरकत में लपेट लेना चाहते हैं। जवाब दिया, शुक्रिया, किबला शौक फरमाए। अब देखो प्रश्न क्या है, नवाब साहब ने अचानक से संबोधन क्यों किया? तो शराफत दिखाने के लिए नवाब साहब ने अचानक से क्या किया, लेखक को संबोधित किया। दूसरा है, सहसा भाव परिवर्तन लेखक को अच्छा क्यों नहीं लगा? कारण क्या था? क्योंकि दिखावे के लिए किसी को कई देर बाद संबोधन करना अच्छा भाव नहीं माना जाता, इसलिए लेखक को नवाब साहब का सहसा भाव परिवर्तन अच्छा नहीं लगा। क्योंकि जब लेखक काफी समय तक उनके सामने बैठा रहा तब तक तो नवाब साहब ने उनसे कोई बात नहीं की, नहीं कोई जवाब दिया, लेकिन अचानक से उनका जो ये रूप परिवर्तित हो गया, इस अचानक से होने वाले भाव परिवर्तन की वजह से लेखक को उनका व्यवहार अच्छा नहीं लगा। तीसरा, किबला शौक फरमाना का क्या अर्थ है? इसका अर्थ है सभ्य व्यक्ति का स्वाद से खाना। किबला शौक फरमाने का अर्थ क्या है कि सभ्य व्यक्ति का स्वाद से खाना खाना। चौथा प्रश्न है, नवाब साहब ने किस भाव से लेखक के बर्थ में आते ही संबोधन नहीं किया? तो अपनी नवाबी शान दिखाने के लिए नवाब साहब ने देर से क्या किया, संबोधन किया, और जब लेखक वहां पर बैठने के लिए आए उस समय उनका कोई संबोधन नहीं किया, लेकिन कुछ समय बाद अपनी नवाबी शान को दिखाने के लिए नवाब साहब ने क्या किया, लेखक का संबोधन किया। तो इस तरह हमने आपके अध्याय बारह के जितने भी महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न बन रहे थे उन सभी की चर्चा बहुत अच्छे से कर दी है। उम्मीद करता हूं सारे प्रश्न आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।